मधुबाला उर्दू जन्म 14 फरवरी 1933 दिल्ली निधन 23 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर मुंबई भारतीय हिंदी फिल्मों की एक अभिनेत्री थी। उनके अभिनय में एक आदर्श भारतीय नारी को देखा जा सकता है और निर्माता को दृढ़ इच्छाशक्ति और स्वतंत्र पात्रों के चित्रण के लिए जाना जाता है, जिन्हें हिंदी सिनेमा में महिलाओं के पूर्ववर्ती चित्रणों से एक महत्वपूर्ण प्रस्थान का श्रेय दिया गया है। 1950 के दशक के दौरान सबसे लोकप्रिय और सबसे अधिक भुगतान पाने वाले भारतीय मनोरंजनकर्ताओं में से एक, मधुबाला दो दशक से अधिक समय तक फिल्म में सक्रिय थीं और उन्होंने 70 से अधिक चलचित्रों में भूमिकाएं निभाईं, जिनमें महाकाव्य नाटक से लेकर सामाजिक हास्य शामिल थे। उन्होंने समकालीन अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में प्रमुखता से छापा, दक्षिण एशियाई, यूरोपीय और पूर्वी अफ्रीकी देशों के बाजारों में एक प्रमुख अनुयायी प्राप्त किया। 2008 में एक आउटलुक पोल के परिणामों ने उन्हें बॉलीवुड के इतिहास में सबसे प्रसिद्ध अभिनेत्री के रूप में सूचीबद्ध किया। 1951 के एक फोटोशूट में मधुबाला जन्म मुमताज जहां बेगम देहलवी। 14 फरवरी 1933 नई दिल्ली, भारत। मौत 23 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर, उम्र 36, मुंबई, महाराष्ट्र, भारतावास मुंबई, भारत। राष्ट्रीयता भारतीय पेशा अभिनेत्री धर्म मुस्लिम जीवन साथी किशोर कुमार वी 1960-69 दिल्ली में जन्मी और पली बढ़ी। मधुबाला आठ साल की उम्र में अपने परिवार के साथ मुंबई चली गईं और कुछ ही समय बाद कई फिल्मों में छोटी भूमिकाओं में दिखाई दी। उन्होंने 1940 के दशक के अंत में प्रमुख भूमिकाओं में प्रगति की और नाटक नील कमल उन्नीस सौ सैंतालीस और अमर उन्नीस सौ चौवन, हॉरर फिल्म महल उन्नीस सौ उनचास और रोमांटिक फिल्मों बादल उन्नीस सौ इक्यावन और तराना उन्नीस सौ इक्यावन से पहचान हासिल की। एक संक्षिप्त झटके के बाद मधुबाला को मिस्टर एंड मिसेज पचपन उन्नीस सौ पचपन, चलती का नाम गाड़ी उन्नीस सौ अट्ठावन और हाफ टिकट उन्नीस सौ बासठ, क्राइम फिल्मों हावड़ा ब्रिज और काला पानी दोनों में लगातार आलोचनात्मक और व्यावसायिक सफलता मिली। उन्नीस सौ अट्ठावन और संगीतमय बरसात की रात उन्नीस सौ साठ। ऐतिहासिक महाकाव्य नाटक मुगल ए आजम 1960 में मधुबाला के अनारकली के चित्रण ने उन्हें व्यापक प्रशंसा और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री श्रेणी में फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित किया। उसके बाद से आलोचकों द्वारा उनके प्रदर्शन को भारतीय सिनेमाई इतिहास में सर्वश्रेष्ठ में से एक के रूप में वर्णित किया गया है।
मुगल ए आजम उस समय भारत में सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म के रूप में उभरी, जिसके बाद उन्होंने फिल्म में छिटपुट रूप से काम किया। नाटक शराबी 1964 में अपनी अंतिम उपस्थिति दर्ज की। अभिनय के अलावा उन्होंने अपने production house Madhubala private limited के तहत तीन फिल्मों का निर्माण किया, जिसे उन्नीस सौ तिरपन में उनके द्वारा सह स्थापित किया गया था। मजबूत गोपनीयता बनाए रखने के बावजूद मधुबाला ने अपने व्यापक परोपकारी कार्यों के लिए और अभिनेता दिलीप कुमार, जिनसे उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक डेट किया, और अभिनेता गायक किशोर कुमार के साथ अपने संबंधों के लिए महत्वपूर्ण मीडिया कवरेज अर्जित किया, जिनसे उन्होंने 1960 में शादी की। वैवाहिक जीवन उसके स्वास्थ्य की विफलता के साथ मेल खाता है। वह वेंट्रिकुलर सेप्टल दोष के कारण सांस फूलने और हेमोप्टाइसिस के आवर्ती मुकाबलों से पीड़ित थी। अंततः 36 वर्ष की आयु में उसकी मृत्यु हो गई। उसका निजी जीवन और अंतिम वर्ष वर्षों से व्यापक मीडिया और सार्वजनिक जांच का विषय बन गए हैं। चेहरे द्वारा बैकवर्ड भावाभिव्यक्ति तथा नज़ाकत उनकी प्रमुख विशेषताएं थीं। उनके अभिनय, प्रतिभा, व्यक्तित्व और खूबसूरती को देखकर यही कहा जाता है कि वह भारतीय सिनेमा की अब तक की सबसे महान अभिनेत्री है। वास्तव में हिंदी फिल्मों के समीक्षक मधुबाला के अभिनय काल को स्वर्ण युग की संज्ञा से सम्मानित करते हैं।